फस्ट बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राइर जग है जैना जुएलर्स आबुलेन मेरट नमस्कार आप देख रहे हैं फस्ट बाइट डॉट टीवे लॉट्डाउन हो या फिर सूपर लॉट्डाउन मेरट के लिसाडी गेट थानक छितर में इसका कोई असर नहीं है यहां बजार लगने के अलाबा अक्सर मारे पीट वे फाइरिंग के घटना होती रती है आज छत पर सामोहिक नमाज पढ़ने को लेकर शुरू हुआ दो पक्षो का विवाद इस हद तक जा पहुँचा कि थोड़ी ही देर में महां जबर्दस्ट पत्रावारंब हो गया सुचना पाकर पहुँची पुलिस ने किसी तरह हालत पर कब उपाया पुलिस ने दोनों पक्षो के पांच लोगों को गरपतार कर लिया है आज की यह वारदात लिसाडी गेट के लखी पूरा इलाकी की है यहां अब्दुलगफार, वेरियाज, दोनों प्रॉसी है लाउडान के चलते मस्जिद में ईद की नमाज पढ़ने की जाज़त नहीं थी लिहाजा कुछ लोग सामोही क्रूप से छटों पर नमाज पढ़ने के लिए एक खटा होना शुरू हो गये थे और यहीं से विवाद शुरू हुआ आईए देखते हैं क्या बता रही है वहाँ माजोद महिला है पढ़ालो हमना इन्हों नहीं मना कर दी हमारे जैटना नोग डूंचला हमनी पढ़ाते पचासाओ आदमी थे नमाज पढ़ने के लिए नोगा बस तो उस बात के उपड़नू अभी समझेंगे तो तुम्हां दो हमें दो लड़के नमाज पढ़के पथ्षाओ कर दिया दि लड़की के चोटाई जब लड़की ती यहां पर यही ती यहां पर लेडी सी ती जैन सना था कोई भी वे हमारी तरफ गए वे थे हाँ पर हमने लड़की घाया ला हमारी जिठानी घाया ला इस बारे में एस्पेसिटे अखलेश नाराण ने भी जन कर दिये हैं आई देखते हैं ताना लिसारी गेट के लखीपुरा मुहले में अब्दूल गफार और रियाज नामक दो प्रोशी हैं आपक में इसमें बच्चों बच्चों बिवाद हुआ है फिर इसमें घर के बड़े सामिल हो गय इनमें मार्पीट हो गया पुलिस तुरंग वहां पहुंच गई इसमें एक पक्ष के तीन लोगों को दूसरे पक्ष के दो लोगों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है पुलिस ने अभ्योग पंजीकृत कर लिया है और सभी पांच लोगों को अरेस्ट कर लिया है या तनो हम पर फुलिस बल लगा दिया गया है